हाँ तो गाइस आप लोगों को पता होगा फादर्स डे आने वाला है, तो आज मैं आपके लिए फादर्स डे के लिए एक बहुत तगड़ा वाला टेक्स्ट वीडियो एडिटिंग लेकर आया हूँ। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले उस वाले वीडियो का प्रीव्यू दिखा देता हूँ।
जिंदगी तराने खुशी के तेरे होते।
तो गाइस अभी जो आप प्रीव्यू में देख पा रहे थे फादर्स डे टेक्स्ट स्टेटस वाला वीडियो, तो आज की इस वाली वीडियो में मैं आपको कुछ इस तरह का ही वीडियो एडिट कर कर बताने वाला हूँ। इससे पहले मैंने फादर्स डे कमिंग सोन वाला वीडियो बनाया था, सेवेंटी परसेंट लोगों का वायरल हुआ था, Instagram पे जाके देख सकते हो। उम्मीद है ये वाला वीडियो भी काफ़ी सारे लोगों का वायरल में जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ आपको बनाना किस तरीके से। उसके लिए आपको अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ही आप पिक्सल लैब को ओपन करोगे सबसे पहले आपको न्यू टेक्स्ट को डिलीट करना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर न्यू टेक्स्ट को डिलीट करोगे आपको ध्यान से देखना है, यहाँ पे देखना है आपको थ्री डॉट वाला ऑप्शन मिलेगा, तो आपको थ्री डॉट के ऑप्शन पे टैप करना है। उसके बाद में आपको जाना है इमेज साइज पे। जैसे ही आप इमेज साइज पे टैप करोगे यहाँ पर आपको दोनों साइड में जो बारह सौ अस्सी लिखा दिखाई दे रहा है, तो आपको फर्स्ट में जो बारह सौ अस्सी है ना उसको कट कर कर यहाँ पर आप सात सौ बीस लिख कर ओके कर देना। अब आपको एक काम और करना है, जो बैकग्राउंड है ना बैकग्राउंड में आपको ब्लैक कलर को सिलेक्ट करना है ताकि आपको आगे से वीडियो को एडिट करने में कुछ भी प्रॉब्लम ना आए। अब जैसे कि आपने यहाँ पे ब्लैक कलर को सिलेक्ट कर लिया, अब आपको टेक्स्ट को लिखना है तो आपको प्लस वाले आइकन पे जाना है। जैसे आप प्लस के आइकन पे टैप करोगे आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको जाना है एडिट पे। एडिट पे जाने के बाद में यहाँ पर जो मैं लिखूंगा ना आपको same to same copy paste करना है। जैसे कि आपको न्यू टेक्स्ट को कट करना है, यहाँ पर आप हैप्पी लिख देना। तो गाइस बैकग्राउंड में थोड़ा नॉइस आ रहा है तो आप उसको इग्नोर करिएगा, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है गाँव में। आपको बस वीडियो पे ध्यान देना है। टेक्स्ट को एडिट करने के बाद में आपको जाना है फॉन्ट वाले सेक्शन में। जैसे ही आप फॉन्ट पे जाओगे उसके बाद में आपको जाना है माई पॉइंट में। अब यहाँ पर आपको जो हैप्पी वाले टेक्स्ट में फॉन्ट को सिलेक्ट करना है, ये वाला जो फॉन्ट है ना वैसे तो आपको गूगल क्रोम ब्राउजर पे मिल जाता है। वैसे आपको इतना ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको Telegram चैनल पे एंड वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, आपको इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर कर पिक्सल लैब के अंदर ऐड कर लेना। अब मुझे पता है काफ़ी सारे लोग फॉन्ट को ऐड करना जानते हैं, काफ़ी सारे लोगों को नहीं आता है। अब जिनको नहीं आता है ना उनके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक है, उसको देखकर आप आसान तरीके से ऐड कर सकते हो। टेक्स्ट में कलर को ऐड करना है तो आपको कलर पे जाना है। कलर पे जाने के बाद में आपको ध्यान रखना है, आपको कलर के जो सेकंड वाला ऑप्शन है कलर के नीचे की साइड में उस पर आपको जाना है। अब आपको यहाँ पर येलो एंड वाइट कलर को एडजस्ट करना है, तो उसके लिए आपको प्लस वाले आइकन पर टैप करना है। जैसे ही आप प्लस के आइकन पर टैप करोगे आपको यहाँ पर काफ़ी सारा ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको देखना है सबसे लास्ट में आपको कलर मिलता है, तो आपको कलर वाले सेक्शन में जाना है। अब आपको यहाँ पर थोड़ा समझना है, आपको यहाँ पर तीन ओपेसिटी मिलता है, तो आपको सेकंड एंड थर्ड वाली ओपेसिटी को आपको सौ परसेंट पर रखना है। बाकी जो फर्स्ट वाला ओपेसिटी है उसको आप येलो एंड वाइट के बीच में रख देना, जैसे कि मैंने किया ना सेम टू सेम करना है, बाकी आपको ओके करना है। अब जैसे कि आपने यहाँ पर टेक्स्ट में कलर को ऐड कर दिया है, अब आपको सबसे लास्ट में देखना है यहाँ पर आपको थ्री डी शेडो मिलता है, तो आपको थ्री डी शेडो को इनेबल करना है। इसमें आप येलो कलर को लगा देना। बाकी इसका जो ओपेसिटी है ना ओपेसिटी को मैक्सिमम आप सेवेंटी एट सेवेंटी सेवन इतना रख सकते हो। अब जैसे कि आपने यहाँ पर हैप्पी वाले टेक्स्ट को कंप्लीट एडिट कर लिया है, आपको बीच सेंटर में ऐड करना है। अब आपको न्यू वाला टेक्स्ट लिखना है तो आपको प्लस वाले आइकन पे जाना है। प्लस पे जाने के बाद में आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, एडिट पे जाना है।
अब यहाँ पर आपको ओनली फादर्स लिखना है। ध्यान रखें आपको एक ही बार में फादर्स डे नहीं लिखना है, आपको ओनली फादर्स लिखना है। डे वगैरह को हम बाद में क्रिएट करेंगे। सबसे पहले आपको फादर्स वाले टेक्स्ट में फॉन्ट को ऐड करना है। तो आपको फॉन्ट वाले सेक्शन में जाना है, पहले की तरह आपको माई फॉन्ट में जाना है। अब आपको जो फॉन्ट फादर्स डे वाले टेक्स्ट में ऐड करना है वो वाला फॉन्ट मैं आपको Telegram पे एंड इस वाली वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। पिक्सल लैब के अंदर आपको फॉन्ट ऐड करना आता ही होगा, अगर नहीं आता है तो आपको इस वाली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक मिलेगा। इस वाली वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, उसके बाद में आप उसको देखकर फॉन्ट ऐड कर सकते हो। अब आपको पहले की तरह कलर पे जाना है। कलर पे जाने के बाद में आपको कलर के सेकंड वाले ऑप्शन पर टैप करना है। अब आपको प्लस पे जाके यहाँ पर आपको ग्रीन एंड वाइट वाला कलर एडजस्ट करना है। जैसे कि आपने हैप्पी वाले टेक्स्ट में येलो एंड वाइट किया था, इसमें आपको ग्रीन एंड वाइट करना है। अब जैसे कि आपने यहाँ पर अपने टेक्स्ट में कलर वगैरह को लगाकर कंप्लीट क्रिएट कर लिया है। अब आपको फादर्स डे वाला जो टेक्स्ट है ना, आपको उसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद में आपको एडिट पे आना है। अब यहाँ पर आपको डे लिखना है, जैसे कि फादर्स डे को आपको कंप्लीट करना है। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जैसे कि यहाँ पर जो टेक्स्ट है हैप्पी फादर्स डे वाला, तो जो टेक्स्ट मैंने ऐड किया ना सेम जगह पे आपको ऐड करना है। जो मैं बता रहा हूँ ना आपको same to same steps follow करना है। अब जो डे वाला टेक्स्ट है ना, आप उसमें कलर को चेंज कर देना। आप यहाँ पर अपनी पसंद का कलर भी लगा सकते हो, या फिर जो कलर मैं ऐड कर रहा हूँ ना आपको सेम टू सेम कलर यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देना है। तो चलिए गाइस, यहाँ पर हमारा कलर वाला काम कंप्लीट हो जाता है। अब यहाँ पर जो टेक्स्ट वाला काम है ना कंप्लीट हो चुका है। अब हमको कुछ इसमें स्टिकर्स वगैरह लगाना है, जैसे कि इमोजी स्टिकर। तो आपको प्लस पे आना है, फॉर्म गैलरी पे आना है। फॉर्म गैलरी पे आने के बाद में आपको इमोजी वाला पीएनजी स्टिकर सेलेक्ट करना है। आपको इसके बैकग्राउंड वगैरह आपको रिमूव नहीं करना है, मैं आपको डायरेक्टली इसको पीएनजी बनाकर दे दूँगा। ध्यान रखें आपको ये वाला इमोजी पीएनजी Telegram चैनल पे मिलेगा, तो वहाँ से आप आसान तरीके से डाउनलोड कर सकते हो। कमेंट बॉक्स में या फिर डिस्क्रिप्शन में ज़्यादा लिंक नहीं डाल पाते हैं, इसलिए जो बाकी का Material वगैरह है उसको आप Telegram चैनल पर से डाउनलोड कर लीजिएगा। अभी आपको फिलहाल करना है क्या है, जैसे कि आपने यहाँ पर इमोजी वाला स्टिकर लगा दिया है। अब आपको इसको थोड़ा और रोमांटिक बनाने के लिए यहाँ पर आपको एक और स्टिकर लगाना है। अभी मैं यहाँ पर फुल एंड जो पत्ती वाला स्टिकर है ना, वो वाला स्टिकर यहाँ पर लगाना चाहूँगा। ये वाला जो पीएनजी स्टिकर है ना, आपको Telegram पे ही मिलेगा। आपको बैकग्राउंड वगैरह को रिमूव तो नहीं करना है, मैं आपको डायरेक्टली पीएनजी बनाकर दे दूँगा। आपको सिंपल से डाउनलोड कर कर यहाँ पर आपको ऐड करना है। फादर्स डे का जो टेक्स्ट है ना, आपको लास्ट में यहाँ पर ऐड कर देना है। अगर आप इसके कलर वगैरह को चेंज करना चाहते हो तो आपको कलर को चेंज कैसे करना है, आपको नीचे मिल जाता है कलर एंड फिल्टर। तो आपको कलर एंड फिल्टर पे जाना है। यहाँ पर आप इसकी ओपेसिटी की मदद से कलर वगैरह को चेंज कर सकते हो। फिलहाल गाइस हमारा ये वाला काम कंप्लीट हो चुका है। अब जैसे कि आपने इस तरीके से इसको कंप्लीट क्रिएट कर लिया है, सेव करने से पहले आपको इसको पीएनजी बनाना है, तो आप यहाँ से इसको पीएनजी कर लेना, बाकी आप इसे पिंक क्वालिटी कर कर सेव कर लेना। अब जैसे कि आपने यहाँ पर टेक्स्ट को पीएनजी में सेव कर लिया है, अब आपको इस वाले टेक्स्ट में इफेक्ट को लगाना है। उसके लिए आपको अपने अलाइट मोशन एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे कि आप अपने अलाइट मोशन को ओपन करोगे, यहाँ पर ध्यान से देखना है, आपको सबसे नीचे एक प्लस वाला आइकन मिल रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ग्रीन कलर में। जैसे आप प्लस के आइकन पर टैप करोगे, सबसे पहले आपको इसको नाइन एक सोलह में करना है, यानी कि Instagram रील वाले साइज में। उसके बाद में आपको बैकग्राउंड में ब्लैक कलर को सिलेक्ट करना है, बाकी आप क्रिएट प्रोजेक्ट कर देना।
अब जैसे ही आप क्रिएट प्रोजेक्ट करोगे आपको यहाँ पर देखना है प्लस वाला आइकन मिल रहा है, तो आपको प्लस पे जाना है, मीडिया वाले सेक्शन में जाना है। मीडिया पे जाने के बाद में आपको सबसे पहले बैकग्राउंड के लिए एक बटरफ्लाई वाला वीडियो सेलेक्ट करना है, यानी कि जो तितली वाला वीडियो होता है ना, मैं आपको Telegram पे दे दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर कर यहाँ पर आप ऐड कर देना। अब यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान से समझना है, जैसे कि आपने यहाँ पर जो बटरफ्लाई तितली वाला वीडियो आपने सेलेक्ट किया है, इसका जो मैक्सिमम टाइम लाइन है ना टेन सेकंड का है। अगर आप अपना वीडियो टेन सेकंड का ज़्यादा का बनाना चाहते हो, ध्यान रखें टेन सेकंड से आपको ज़्यादा का वीडियो नहीं बनाना चाहिए, आपको मैक्सिमम सात से आठ सेकंड का ही वीडियो बनाना चाहिए। जैसे कि मैं अपना वीडियो सात सेकंड का बनाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर बाकी के पार्ट को स्प्लाइट कर कर डिलीट कर देता हूँ। उसके बाद में आपको वीडियो के लेयर पर टैप करना है, यहाँ पर आपको जाना है ब्लेंडिंग पे। ब्लेंडिंग पे जाने के बाद में आपको सबसे पहले लाइट एंड को सिलेक्ट करना है। लाइट एंड पे जाने के बाद में आपको लाइट एंड को ही सिलेक्ट करना है। बाकी इसका जो ओपेसिटी है, ओपेसिटी को मैक्सिमम सेवेंटी सेवन या फिर सेवेंटी एट पे आप रख देना। उसके बाद में आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में आपको अपने वीडियो की स्टार्टिंग में रहना है, प्लस पे जाना है, मीडिया पे जाना है। अब आपने जो पिक्सल लैब से फादर्स डे वाला टेक्स्ट क्रिएट किया था, आपको वो वाला टेक्स्ट यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको करना है कि जैसे कि जो टेक्स्ट है ना, आपको सही से इसको स्क्रीन पर ऐड कर देना। बाकी आपको टेक्स्ट के लेयर पर टैप करते हुए बैकग्राउंड के लेयर के लास्ट में जाना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर टैप करना है स्पीड के सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पर। जैसे ही आप टैप करोगे दोनों लेयर के यहाँ पर टाइमलाइन सेट हो चुका है, यानी कि फिक्स हो चुका है। सेट या फिर फिक्स कुछ भी बोल लो। बाकी आपको करना है कि यहाँ पर टेक्स्ट वाले लेयर में इफेक्ट को लगाना है, तो आपको टेक्स्ट के लेयर पर टैप करना है। नीचे की साइड में आपको इफेक्ट पे जाना है। इफेक्ट पे जाने के बाद में आपको ऐड इफेक्ट पे जाना है। उसके बाद में आपको जाना है सर्च बॉक्स में। अब आपको यहाँ पर वेब पर लिख के टाइप करना है। वेब पर इफेक्ट का नेम आपको स्क्रीन पर भी शो कर रहा है, तो आप same to same copy paste कर देना। जैसे आप यहाँ पर वेब पर वाले इफेक्ट को सिलेक्ट करोगे, आपको नीचे की साइड में स्टैंडर्ड सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाना है। जैसे ही आप सेटिंग पर टैप करोगे, आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारा लेंथ आएगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर काफ़ी सारा लेंथ है, बट आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है। आपको यहाँ पर थर्ड नंबर पे मिलता है, जैसे कि तीसरे वाले नंबर पर आपको देखना है स्मूथिंग वाला लेंथ मिलेगा, तो उस वाले लेंथ को आप प्लस में सेलेक्ट कर देना, बिल्कुल जीरो पॉइंट पे कर देना। उसके बाद में यहाँ पर जो फर्स्ट वाला लेंथ है, फर्स्ट वाले लेंथ को आपको माइनस में सेलेक्ट करना है। मैक्सिमम आपको टू पॉइंट जीरो जीरो तक आपको सिलेक्ट करना है। फर्स्ट वाले लेंथ को टू पॉइंट माइनस में करने के बाद में आपको अपने वीडियो की स्टार्टिंग में वाइट मार्क को लगाना है। उसके बाद में आपको जाना है लेयर के लास्ट में। लेयर के लास्ट में जाने के बाद में यहाँ पर जो फर्स्ट वाला लेंथ है उसको आपको प्लस में सेलेक्ट करना है जीरो पॉइंट एटीन तक, यानी कि जीरो पॉइंट अस्सी तक आप उसे प्लस में सेलेक्ट कर देना। जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे यहाँ पर ए वाले इफेक्ट लग चुका है। जैसे कि मैं आपको थोड़ा प्ले कर कर दिखा देता हूँ, ये तो फिलहाल यहाँ पर सही लग चुका है। अब हमको हमारे वीडियो की स्टार्टिंग में थोड़ा सा ब्लर देना है, तो उसके लिए आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद में आपको अपने वीडियो की स्टार्टिंग में रहना है। उसके बाद में आपको टेक्स्ट के लेयर पर टैप करना है। नीचे की साइड में आपको पहले की तरह इफेक्ट पे जाना है। जैसे ही आप इफेक्ट पे जाओगे उसके बाद में आपको एड इफेक्ट पे जाना है। अब आपको यहाँ पे गीजन ब्लर लिख के टाइप करना है। जैसे आप यहाँ पर गीजन ब्लर लिख के टाइप करोगे आपके सामने यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे एक इफेक्ट आएगा, तो यहाँ पे आपको ब्लर वाले इफेक्ट को सिलेक्ट करना है। पहले की तरह आपको स्टैंडर्ड सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाना है। जैसे ही आप सेटिंग पर टैप करोगे यहाँ पर आपको ब्लर वाले इफेक्ट के लेंथ को सिलेक्ट करना है। इसमें आपको एक ही लेंथ मिलेगा, तो आपको लेंथ को माइनस में सेलेक्ट करना है जीरो पॉइंट एक सौ सत्तर तक। उसके बाद में आपको अपने वीडियो की स्टार्टिंग में व्हाइट मार्क को लगाना है। अब आपको लेयर में थोड़ा सा आगे जाना है। यहाँ पर आप देख लीजिएगा जो वन पॉइंट जीरो जीरो है ना, लास्ट में आप यहाँ पर स्टॉप कर देना, बाकी जो लेंथ है ना इसे जीरो पे कर देना। फिलहाल गाइस यहाँ पर ब्लर वाले इफेक्ट लग चुका है। अब आपको अपने वीडियो की स्टार्टिंग में रहना है। वीडियो की स्टार्टिंग में रहने के बाद में आपको प्लस पे जाना है, मीडिया पे जाना है। अब मैं आपको Telegram चैनल पे दो स्टिकर दूंगा, जैसे कि पहला ए वाला स्टिकर है, तो आप दोनों में से जो भी आपको पसंद आ रहा है वो वाला आप यहाँ पर लगा सकते हो।
जैसे कि फर्स्ट वाला आपने देख लिया है, सेकंड वाला रेड कलर का है। आप दोनों में से जो भी आपको पसंद आ रहा है वो आप ऐड कर देना। फिलहाल यहाँ पर मुझे ये वाला पसंद आ रहा है तो मैं इसको ऐड करना चाहूँगा। स्टिकर को यहाँ पर ऐड करने के बाद मैं आपको अपने बाकी लेयर के हिसाब से स्टिकर के टाइमलाइन को सेट कर देना। उसके बाद में आपको करना है क्या, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ ना, आपको सेम स्टेप्स फॉलो करना है। सबसे पहले आपको ब्लेंडिंग पे जाना है। अब यहाँ पर इसका जो ओपेसिटी है आप इसे सेवेंटी सेवन या फिर सेवेंटी एट परसेंट आप रख देना। अब आपको स्टिकर में कलर चेंज वाला इफेक्ट लगाना है तो आपको बैक आना है। बैक आने के बाद में आपको इफेक्ट पे जाना है। इफेक्ट पे जाने के बाद में आपको एड इफेक्ट पे जाना है। अब आपको सर्च बॉक्स में जाने के बाद में यहाँ पर आपको एच यू शिफ्ट लिख के सर्च करना है। जैसे कि इफेक्ट का नेम आपको स्क्रीन पर शो कर रहा है। तो जैसे ही आप यहाँ पर एच यू लिख के टाइप करोगे आपके सामने इफेक्ट आएगा, तो आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड सेटिंग पे जाना है। यहाँ पर आपको सबसे पहला काम करना है, आपको लेयर के स्टार्टिंग में वाइट मार्क को लगाना है। उसके बाद में आपको लेयर के लास्ट में जाना है। अब आपको इसमें एक ही लेंथ मिलेगा, तो जो लेंथ है ना आपको इसको माइनस में स्लाइड करना है। ध्यान रखें आप जितना इसको माइनस में स्लाइड करोगे ना उतना ही आपके स्टिकर का कलर चेंज होगा। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, आप इस वाले लेंथ को अपने हिसाब से कस्टम कर लेना। जैसे कि आप अपना इफेक्ट कितना फास्ट कितना स्लो लगाना चाहते हो। इतना करने के बाद में आपको करना है कि यहाँ पर जैसे कि आपने जो स्टिकर वगैरह ऐड किया, टेक्स्ट आपने यहाँ पर ऐड किया है, तो सबको आपको सही से एडजस्ट करना है। ध्यान रखना है आपको स्टिकर जो आपने ऐड किया ना, टेक्स्ट बिल्कुल स्टिकर से टच नहीं होना चाहिए। जैसे कि मेरा जो टेक्स्ट है ना ऊपर नीचे की साइड में स्लाइड होता है तो यहाँ पर स्टिकर से टच होता है, तो मैं यहाँ पर अपने स्टिकर को थोड़ा सही से एडजस्ट कर लेता हूँ। तो आप अपने हिसाब से इनको कन्फर्म कर लेना। अब जैसे कि आपने यहाँ पर स्टिकर टेक्स्ट वगैरह सब कुछ यहाँ पर आपने कंप्लीट एडजस्ट कर लिया है। अब आपको लास्ट काम करना है, आपको इसमें डॉट्स इफेक्ट वाला वीडियो लगाना है। तो उसके लिए आपको अपने वीडियो की स्टार्टिंग में रहना है, प्लस वाले आइकन पे जाना है, मीडिया पे जाना है। ध्यान रखें आपको यहाँ पर जो डॉट्स इफेक्ट वाले वीडियो सेलेक्ट करना है, मैं आपको Telegram चैनल पे दे दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर कर यहाँ पर आप ऐड कर देना। इफेक्ट वाले वीडियो को यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद में आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जैसे कि यहाँ पर आपने जो वीडियो सिलेक्ट किया है इसका जो मैक्सिमम टाइम लाइन है वो नौ सेकंड का है। तो आप अपना वीडियो नौ सेकंड से कम का बनाना चाहते हो या फिर ज़्यादा का बनाना चाहते हो, तो ध्यान रखें वीडियो के बाकी के लेयर का जो टाइम लाइन है ना उस हिसाब से आपको इस वाले लेयर का टाइम लाइन रखना है। उसके बाद आपको डॉट्स इफेक्ट वीडियो के लेयर पर टैप करना है, ब्लेंडिंग पे जाना है। यहाँ पर आपको लाइट एंड को सिलेक्ट करने के बाद में आपको लाइट एंड को ही सिलेक्ट करना है। अभी गाइस हमारा वीडियो का काम यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। अब लास्ट काम रहता है, अगर आप इसमें अपना नेम वगैरह कुछ भी ऐड करना चाहते हो, जैसे कि अभी यहाँ पर नेम ऐड नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए सबसे पहले आपको अपना नेम अलग से क्रिएट करना पड़ेगा। तो जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, सिंपल सा तरीका है, आपको यहाँ पर अपना नेम सेलेक्ट करना है। मैं आपको सब कुछ यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। आपको पिक्सल लैब में जाके यहाँ पर अपना नेम एडिट करना है, बाकी आप अपने नेम को पीएनजी में सेव कर लेना। मैंने अपना नेम ऑलरेडी एडिट कर कर पीएनजी में सेव किया था, तो मैं यहाँ पर उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। आपको अपने नेम वाले पीएनजी टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, थोड़ा सा आपको छोटा करना है, बाकी आप नीचे की साइड में बीच सेंटर में ऐड कर देना। उसके बाद में आपको नेम वाले टेक्स्ट के लेयर के टाइमलाइन को भी बाकी के लेयर के टाइमलाइन के हिसाब से सेट कर देना है। ब्लेंडिंग पे आने के बाद में आप ओपेसिटी को सेवेंटी एट सेवेंटी सेवन इतना आप कर देना, वो आप पे डिपेंड करता है। अब अगर आप इसमें यहाँ से ऑडियो को लगाना चाहते हो तो मैं आपको ऑडियो Telegram एंड वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप मेरी बात मानो तो आपको डायरेक्टली Instagram से ट्रेंडिंग वाला ऑडियो यूज करना चाहिए, बाकी के हिसाब पे डिपेंड करता है। तो चलिए अब वीडियो को यहीं पे करते हैं समाप्त। अगर आपको फिर भी एडिटिंग में कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। और हाँ, जाने से पहले वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।